इस सेशन का टॉपिक है एक ऐसा मौजू जिससे सब राइटर्स घबराते हैं, क्योंकि बड़े से बड़े राइटर्स को भी राइटर्स ब्लॉक का सामना कभी ना कभी करना पड़ ही जाता है। और राइटर्स ब्लॉक का ये मतलब है कि आप जितनी कोशिश करें, जो भी सोचें, आपके आइडियाज़ आपको लगता है एकदम से जो है उसका दरिया खुश्क हो गया है, कोई आइडिया आपको नहीं आ रहा बावजूद कोशिश के। उसमें कुछ तो ये टिप्स हैं कि आप उठ जाएं, घूम फिर लें, बाकी ये कहा जाता है नहीं नहीं आप रूटीन से अपना रखें डिसिप्लिन के साथ और दिन में कोई वक्त निकालें जिसमें लिखें। लेकिन वो कहना आसान है और करने के बारे में उस तरह हो नहीं पाता। उसके लिए कुछ स्ट्रैटेजीज़ प्रैक्टिकली करके दिखाएंगे आपको कि अगर आपको बिल्कुल आइडियाज़ के लिए ब्लॉक हो जाएं आप, तो फिर अपने आप को अपने जहन से सोचने के बजाय आप कोई ऐसी अपने आप को कोई क्यूज़ दें या कोई ऐसी सजेशंस दें जिससे कि आप आ, लिख सकें और आपका लिखने का फ़्लो चलता रहे और आपका कॉन्फिडेंस दोबारा से वापस आ जाए। तो ये चिट्स हमने कुछ रखी हुई हैं और इनका ये इस्तेमाल है कि आप इस इनको बग़ैर देखे हुए रैंडमली इसमें से दो उठाएं और जोड़ के देखें कि क्या टॉपिक बनते हैं। बेहतर ये है कि बहुत सारी चिट्स हों जो आपने बोल में डाली हों और उसमें से कोई सी दो को आप बग़ैर देखे हुए उठाएं और जोड़ें और देखें कि वो अलग अलग लफ्ज़ मिलके क्या टॉपिक बनते हैं। फिर उसके बारे में आप सोचें नहीं, ठीक है, क्योंकि आप राइटर्स ब्लॉक में हैं इस वक्त, तो अपने जहन को आपने ज़्यादा वो नहीं करना, बस जो भी कुछ आ जाए आपने उसके ऊपर लिखना है। ये लिखना आपके ख़ुद के लिए, इसमें कोई वो नहीं है कि सेंसरशिप या फ़िल्टर या कुछ नहीं आपने करना, बस आपने फ्रीली लिखते जाना है। मैं अभी मैंने ये इसकी प्रैक्टिस नहीं की हुई है, मेरे पास कोई टेक्स्ट तैयार नहीं है और मैं आपके सामने इससे करके दिखाऊंगी कि क्या चीज़ें निकल सकती हैं। तो ये चिट्स हैं यहाँ पे पड़ी हुई और इनको देखे बगैर मैं इसमें से कोई सी दो उठाऊंगी और फिर देखेंगे क्या कॉम्बिनेशन बनती है और मुझे उसके ऊपर लिखना पड़ेगा। ये आए हैं हमारे पास वर्ड्स रेबल लेसन्स या लेसन्स रेबल। तो इसको मैं अब कुछ इससे कोई चीज़ तैयार करके देखते हैं कि क्या चीज़ निकलती है। इसका मकसद ये है कि आपका जो एक ब्लॉक आ गया है कि आप कुछ भी नहीं लिख पा रहे, उस स्टेट से और उस परेशानी से आप बाहर निकल आएँ। तो हमारा टॉपिक है rebel lessons. Lessons are rebels because they bring something new. Rebels is a negative word, but rebels are positive. Lessons are rebels because they bring something new. Rebels is a negative word, but rebels are positive, just like lessons. Both bring something new to our lives.
But while rebels are usually rejected by society, lessons are something that everyone upholds. अब इसमें मैं कुछ नहीं सोच रही, I am just writing writing, और इसको कितना भी लिखते रहें और कहीं से कहीं बात ले जाएं। अगर आप एक उसमें लेसन्स के बारे में ज़्यादा बात करना चाह रहे हैं या रेबल्स के बारे में, या आप ये देखना चाह रहे हैं कि मिसालें देना चाह रहे हैं, आप वो दे सकते हैं, या anything. This is free writing, this is not for a purpose. So ये एक तरीका है कि कटिंग्स को आप इकट्ठा करें और नया कोई टॉपिक निकालें, तो आप इसको खुद ट्राई करके देख सकते हैं और आपको कितना मज़ा आएगा ये भी देख सकते हैं। ज़्यादा सी कटिंग्स लें और उनको फिर मैच करें तो उसमें उतनी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ होंगी, और आपके लिए भी, अपने लिए भी सरप्राइज़ होनी चाहिए, ताकि आपको ख़ुद भी आप कहें ओ इसके ऊपर मैं क्या लिखूँ, ताकि आपने पहले से उसके बारे में कुछ ना सोच रखा हो। एक ये चीज़ है। उसके अलावा एक और ये तरीका है कि आप किसी मशहूर नावल, अपने फेवरेट नावल का, या इवन किसी टीवी ड्रामे का कोई डायलॉग जो किसी अच्छे लिखने वाले का हो, वो एक लाइन ले लें और उसके बारे में उसको एक स्टार्टिंग पॉइंट बनाएं और उसके आगे से कहानी को कंटिन्यू करें। लेकिन ये वो कहानी नहीं होगी जो उस नावल में थी, ये आपकी अपनी कहानी होगी। मैंने आपके लिए जो सेंटेंस सेलेक्ट किया है वो गॉन विद द विंड एक पुरानी किताब है, अमेरिकन सिविल वॉर के बारे में। स्कारलेट ओहारा उसका एक बहुत मशहूर कैरेक्टर थी और रेट बटलर भी। It's a love story also and it's also a historical film भी है और नावल भी है। मेन कैरेक्टर हैं रेट बटलर। वो आखिर में जो स्कारलेट ओहारा होती हैं, जब उनके पास आती हैं काफ़ी देर उनको धुतकारने के बाद, तो रेट बटलर कहते हैं,
Frankly, my dear, I don't give a damn.
तो that is the sentence that I am going to take. और अगर आपने भी जैसे स्टक हैं किसी आइडियाज़ के लिए, आई शो यू कि उससे मैं टेक्स्ट कहाँ लेके जा सकती हूँ। This is not a standard, आप अपनी मर्ज़ी से इसको कर सकते हैं। ऑब्वियसली इसका मकसद ही है। Frankly my dear, I don't give a damn. और इसकी ट्रिक ये है कि आपने सोचना नहीं होता। जब भी exercises करें, अगर आप सोचने लगे तो फिर it defeats the whole purpose. फिर आप अपने उसी राइटर्स ब्लॉक की स्टेट में चले जाएंगे जब आपको कलम उठाते हुए या टाइपराइटर पे कुछ टाइप करते हुए खौफ महसूस हो रहा है कि पता नहीं ठीक लिखे निकलेगा कि नहीं। So you just do it. The rain is falling hard and the roads are slippery, but I have promises to keep. Safety, what is safety? Are we ever safe? No, not in our homes, not anywhere else. I don't give a damn about the weather and the slippery road. Oh, wait, I think the driver is falling asleep. Yikes. So it started off with saying, frankly, I don't give a damn. And then in the end, when the driver starts to fall asleep, the person, whoever is saying this, जो वो शख्स है वो कहता है, ओ ये तो ड्राइवर की आंख लग रही है, रोड स्लिपरी तक तो और बारिश होने तक तो वो कह रहा था चलो उससे क्या होता है, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है, I don't give a damn. लेकिन जब उसकी ड्राइवर की आंख लगने लगती है तो उसको लगता है अब कुछ गड़बड़ होने वाली है, तो वो कहता है याइक्स। तो ये एक छोटी सी कहानी बन गई और अगर ना भी बनती तो कोई हर्ज नहीं था। So this is how you can also do some tricks and use some cues. किसी ऑब्जेक्ट को आप ले सकते हैं और उसके बारे में लिखने लगें। कोई एक जैसे कोई कैमरा आप ले लें और कहें कैमरे के बारे में लिखूंगा, और इसी तरह फ्री राइटिंग आप करते जाएं। तो इसमें कोई सही गलत नहीं है, कोई इसमें रूल्स नहीं है, आपने रिसर्च नहीं करनी, उसकी बाद में एडिटिंग नहीं करनी। ये सिर्फ आपको टाइपराइटर के पास वापस लेके जाने के लिए एक तरीका है। आप भी इनको ट्राई करिएगा और हमें बताइएगा कि आपकी इसके साथ एक्सपीरियंस कैसा है।